हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फैब इंग्लिश पर। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर आई हूं, क्योंकि एक कंफ्यूजन जो है वो आप सभी के दिमाग में चल रहा होगा, क्योंकि सभी के घर में न्यूज चैनल्स पर बड़ा-बड़ा covid का नया वेरिएंट के बारे में बताया जा रहा है और अलग-अलग देशों के नाम भी वहां पर सामने आ रहे हैं जहां पर ये नया वेरिएंट covid का बहुत तेजी से फैल रहा है। अब कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके दिमाग में सबसे पहले बत्ती चसेगी, स्पेशली बोर्ड्स वाले बच्चों के, कि भाई साहब covid वापस आ गया, एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे। तो ये कंफ्यूजन ही आज के इस सेशन में हम आपका दूर करेंगे। अभी क्योंकि covid चीन, फ्रांस, जर्मनी, जापान, ब्राजील, दक्षिण कोरिया, अमेरिका, इन देशों में बहुत ही ज्यादा बड़े दर से फैल रहा है और आप अलग-अलग तरीके की खबरें देख रहे होंगे, जिनके बीच आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस भी मिलेंगी जिसमें ये पूछा जाएगा, ये बताया जाएगा कि आपके एग्जाम्स Cancel हो सकते हैं, Cancel नहीं तो डिले हो सकते हैं, जिसकी वजह से जो तुम तैयारी करने में लगे थे उस पे कहीं ना कहीं एक ब्रेक लग सकता है। तो ये ब्रेक ना लगे, आपका कंफ्यूजन दूर कर दिया जाए, इसीलिए आज का ये वीडियो लाया गया है। अब आप देख सकते हैं कि बाकी सारे देशों में जो ये covid है ये बहुत ज्यादा बड़े दर से फैल रहा है, तो ऑब्वियसली हमारे प्राइम मिनिस्टर जी जो हैं उन्होंने एक मीटिंग रखी और उसमें बहुत सारे लोग आए, जैसे कि आप देख सकते हैं होम मिनिस्टर अमित शाह और हेल्थ मिनिस्टर वगैरह। वहां पे बहुत सारे लोगों के साथ ये काफी एक बड़ी मीटिंग रखी गई जो डेढ़ घंटे लगभग तक चली थी। अब बच्चों के दिमाग में क्या आया, कहीं ये हमारे लिए ही तो नहीं रखी गई है कि भाई बोर्ड्स एग्जाम नहीं होंगे, क्या पता ये डिस्कस कर रहे हो। बेटा इन सभी से इंपॉर्टेंट चीज अभी के समय पर यह है कि हमारे कंट्री में इस covid को आने से कैसे रोका जाए। तो बेसिकली ये जो मीटिंग थी आपके बोर्ड्स एग्जाम को लेकर नहीं थी, ये मीटिंग थी कि जितनी भी चीजें हैं हम पहले से ही तैयारी कर कर रखें ताकि पिछले साल जैसी कंडीशन हमारी ना हो। अगर भारत के केसेस देखें तो भारत के केसेस में तो बल्कि गिरावट आ रही है, 0.14% गिरावट इस हफ्ते देखी गई है covid के केसेस में। तो हमारी कंडीशन काफी सही है, लेकिन हमें इसे बुरा नहीं होने देना है। आप सभी बच्चों को भी अपना ख्याल रखना है। प्लस अब जो मेन क्वेश्चन है वो ये कि आपके एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे या डिले हो जाएंगे, आखिरकार होगा क्या? तो अभी तक सरकार की तरफ से ऐसा कोई भी स्टेटमेंट, ऐसा कोई भी अपडेट नहीं आया है। तो आप लोग अपनी तैयारी पर ब्रेक मत लगाइए। आपके एग्जाम्स अभी तक जैसी सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग होने ही वाले हैं। तो अपना जो दिमाग है वो कहीं और मत लगाओ, जो तैयारी कर रहे हो उसकी तरफ रखो। प्री बोर्ड चल रहे हैं या कुछ स्कूल्स में होने वाले हैं, उनकी तैयारियां अच्छे से करो, आगे बोर्ड्स एग्जाम की तैयारी अच्छे से करो, प्रैक्टिकल्स वगैरह सब पढ़ो।
लेकिन ये covid की न्यूज की वजह से दिमाग में कंफ्यूजन नहीं लाना है कि आपके एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि अभी तक सरकार की तरफ से बोर्ड्स एग्जाम को लेके ऐसा कोई भी अपडेट नहीं आया है। प्लस आप लोगों को अपनी तबीयत का भी पूरा ख्याल रखना है, बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है, कोई भी ऐसी भीड़भाड़ वाली जगह पे नहीं जाना है। मास्क वापस से लगाना स्टार्ट कर दो, साथ ही साथ अच्छा खाना पीना खाना स्टार्ट कर दो ताकि एग्जाम टाइम पे कोई भी दिक्कत आप लोगों को ना आए। अभी बहुत से बच्चे इस आंदोलन में भी लग जाते हैं इस टाइम पर आके कि भाई नहीं एग्जाम नहीं होने चाहिए, हमें तो डर लग रहा है, हमें covid हो गया तो ये वो ये वो। इधर इन इन बकवास चीजों की तरफ बिल्कुल भी ध्यान मत देना, ना ही ऐसी किसी आंदोलनों में तुम्हें जुड़ना है कि बोर्ड्स एग्जाम होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये तुम्हारा फ्यूचर है। बोर्ड्स एग्जाम तुम्हारा फ्यूचर है। अगर तुम बाद में अच्छे कॉलेज चाहते हो, बाद में अच्छी प्लेसमेंट चाहते हो, तुम्हें पता है अगर ऐसा कुछ होगा, एग्जाम्स वगैरह नहीं होंगे तो आगे तुम्हें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है प्लेसमेंट्स वगैरह के टाइम पे। प्लस एक चीज और, अगर आपके एग्जाम हो ना हो, डिले हो जाए, देखो अगर डिले हो गए तो जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए तो बढ़िया बात है, टाइम मिल जाएगा। जिन्होंने पढ़ा है उनके लिए भी बढ़िया बात है कि उन लोगों को क्या होगा, क्या होगा, तैयारी और अच्छे से हो जाएगी। तैयारी से मुझे याद आया कि मेरे इस चैनल पर अभी रिवीजन सीरीज चल रहा है जिसके अंदर हम कंप्लीट अपना कोर्स जो है क्लास <clears throat> इलेवेंथ और ट्वेल्थ का वो रिवाइज कर रहे हैं। ग्रामर भी हो रहा है, writing section, reading section, literature वगैरह सब कुछ हम लोग वहां रिवाइज कर रहे हैं। मॉर्निंग में सात बजे हमारी क्लास होती है, तो आप लोगों को छोटी छोटी वीडियोस भी मिलेंगी और आप लोगों को पूरा डिटेल्ड लेक्चर भी यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आप लोग इस सीरीज के साथ जुड़ना चाहते हो तो। एंड रिवीजन बहुत जोर से चल रहा है, जोरों शोरों से चल रहा है। क्विज करते हैं हम लोग, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस करते रहते हैं। तो ये जो तैयारी, ये जो मोमेंटम हम लोगों ने पकड़ा है ना, इसको हमें छोड़ना नहीं है। तो सभी बच्चों को मैं बताना चाहूंगी कि अभी अपनी तैयारी पर बिल्कुल भी रोक ना लगाएं। अगर आपके एग्जाम नहीं भी होते तो आगे कॉलेज में जाने के लिए तो पेपर देना पड़ेगा बेटा, तो पढ़ाई से कब तक बचोगे, नहीं बच सकते हो। तो ध्यान इस चीज पर दो कि एग्जाम्स हो और एग्जाम्स में अच्छा स्कोर करो ताकि आगे सब कुछ स्मूथली चल सके। क्लियर है? वरना कई कई महीने तो एग्जाम पोस्टपोन होते चले जाते हैं, होते चले जाते हैं, होते चले जाते हैं, आपका ही समय बर्बाद हो रहा है और किसी का नहीं हो रहा। क्लियर है? तो अपना ध्यान रखना है। अभी तक covid को लेके बिल्कुल भी कुछ नहीं सोचना है, केवल अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है। न्यूज में सौ तरीके की बातें आएंगी, अगर सरकार की तरफ से कोई अपडेट आएगा तो वो सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगी, इसीलिए टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जैसा होगा देख लेंगे, लेकिन अभी अपना जो रिवीजन चल रहा है, अपन जो इस चैनल पर पढ़ रहे हैं जोरों शोरों से, पूरा रिवीजन कर रहे हैं, टॉप क्वेश्चंस कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर्स को सॉल्व कर रहे हैं, उसको हम नहीं रोक सकते। अगर आप लोगों ने पहले इस चैनल पर नहीं आया तो आज चैनल को आप देख सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, और जो हमारा BHAUKAL 2.0 रिवीजन सीरीज चल रहा है उसके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। तो मैं आशा करती हूँ आज का ये सेशन आपको पसंद आया होगा। लगे रहो पढ़ाई में, बाकी की जो भी इंफॉर्मेशन होगी उसके लिए हम हैं यहाँ पे, आपको समय समय पर बताते रहेंगे। ठीक है, चलिए bye bye, take care and see you in the next session.